मैं एक ता नगर में हूँ पर मेरा मन मोर्बी के पीडितों से जुड़ा हुआ है शाहेद ही जीवन में बहुत कम ऐसी पीड़ा मैंने अनुभाव की होगी एक तरफ दर्द से भरा पीड़ी दिल है और दूसरी तरफ कर्मा और कर्तव्य का पत है इस कर्तव्य पत की जिम्मेवारी को लेते हुए मैं आपके बीच में हूँ लेकिन करुणा से भरा मन उन पीड़ित परिवारों के बीच में है हाथ से मैं जिन लोगों को अपना जीवन गवाना पड़ा है मैं उनके परिवारों के परती अपनी संवेदना व्यक्त करता हूँ दुख की इस घड़ी में सरकार हर तरह से पीड़ित परिवारों के साथ है गुजरा सरकार पूरी शक्ति से कल साम से ही राहत और बचाव कारियों में जूटी हुई है केंद्र सरकार की तरफ से भी राज्य सरकार को पूरी मदद दी जा रही है बचाव कारिय में एंडिय अरेप की टीमों को लगाया गया है सेना और वायु सेना भी राहत के काम में जूटी हुई है जिन लोगों का अस्पताल में इलाज चल रहा है वहाँ भी पूरी मुस्तेजि बरती जा रही है लोगों की दिक्कते कम से कम हो इसे प्राफिक्ता दी जा रही है हाथ से की खबर मिलने के बाद ही गुजरात के मुख्यमंत्री सिबान भुपेंदर भाई रात को ही मोर भी पहुँच गए थे कल से ही वो राहत और बचाव के कारियों के कमान सबवाले हुए है राज्य सरकार के तरप से इस हाथ से की जाँच के लिए एक कमिटी भी बना दी गई है मैं देश के लोगों को अस्वस्त करता हूँ कि राहत और बचाव के कारियों में कोई कमी नहीं आने दी जाएगी आज राष्टिय एकता दिवस का यह अवसर भी हमें एक जूट होकर इस मुश्टिल गड़ी का सामना करने करतब्य पतपर बने रहने की पेनना दे रहा है कठीन से कठीन परिस्थित्यों में सरदार पटेल का धैरिय उनकी ततपरता से सीख लेते हुए हम काम करते रहें आगे भी करते रहें साथियों वर्ष दो हजार बाइस में राष्टिय एकता दिवस का बहुत विशेश आउसर के रुप में मैं इसे देख रहा हूँ कि वो वर्ष हैं जब हमने अपनी आजादी के 75 वर्ष पूरे किये हैं हम नए संकल्पों के साथ आगे बढ़ रहे हैं